Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज मैं आपको तीन बेस्ट तरीके बता रही हूँ जिसके इस्तेमाल से आप अपने चेहरे को गोरी निखरी बना सकते हैं, अपने चेहरे के सभी तरह के दाग धब्बे निशान से हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं। फ्रेंड्स, aloevera हमारे स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है। ये हमारे स्किन को ऑयली बनाए बगैर हाइड्रेट करता है, हमारे स्किन के पीएच लेवल को बैलेंस करता है। इसमें बीटा कैरोटीन होता है जो हमारे स्किन के लिए बहुत अच्छा है। साथ में ये सन टैन को भी दूर करने में बहुत इफेक्टिव है। तो चलिए देखते हैं कि वो तीन बेस्ट तरीके कौन हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले फ्रेंड्स, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करें ताकि आने वाले इस तरह के वीडियो का लाभ आपको पूरा मिल सके। मेरी जो फर्स्ट रेमेडी है फ्रेंड्स, इसके लिए सबसे पहले आपको लेना है लगभग एक चम्मच aloevera gel. यहाँ पे आपको जो दूसरी चीज़ लेनी है फ्रेंड्स, वो है लगभग एक से दो चम्मच आलू का रस। आलू के रस में skin whitening प्रॉपर्टीज़ होती है। ये हमारे स्किन को फेयर बनाता है, हमारे स्किन को निखारता है, साथ में हमारे चेहरे के दाग धब्बे, पिगमेंटेशन, एक्ने को बहुत तेज़ी से दूर करता है। तो अगर आप रात में सोने से पहले aloevera gel में आलू के रस को मिला के लगाएंगे तो फ्रेंड्स ये आपके चेहरे को बहुत तेज़ी से गोरा बनाएगा, निखारेगा और दाग धब्बे को हमेशा के लिए दूर कर देगा। जो सेकेंड रेमेडी है, इसके लिए आपको लेना है लगभग एक चम्मच aloevera gel. दूसरी चीज़ जो आपको यहाँ पे ऐड करनी है वो है एक चुटकी हल्दी, जिसका इस्तेमाल हम खाना बनाने के लिए किचन में करते हैं। और लास्ट में ले लीजिए एक विटामिन ई कैप्सूल का जेल। फ्रेंड्स, अगर आप रोज़ाना अपने चेहरे पे थोड़ी सी हल्दी लगाते हैं तो ये आपके चेहरे को अंदर से निखारने का काम करती है। विटामिन ई हमारे चेहरे के दाग धब्बे, पिगमेंटेशन को दूर करती है, साथ में हमारे चेहरे के एजिंग को भी रोकती है। अब आप इन सबको अच्छे से मिला लीजिए। फ्रेंड्स, अच्छे से मिलने के बाद ये कुछ इस तरह से दिखाई देगा। इसे आपको रात में सोने से पहले अपने चेहरे पे अप्लाई करना है मसाज करते हुए। उसके बाद आप इसे पूरे रात इसी तरह से छोड़ दीजिए। मेरी जो थर्ड रेमेडी है, इसके लिए सबसे पहले आपको लेना है लगभग एक चम्मच aloevera gel. दूसरी चीज़ जो फ्रेंड्स यहाँ आपको ऐड करनी है वो है लगभग एक चम्मच नींबू का रस। नींबू के रस में skin whitening और स्किन ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज़ होती है। ये हमारे चेहरे को अंदर से सफाई करता है, हमारे चेहरे के दाग धब्बे को दूर करता है। अगर नेचुरल तरीके से चेहरे को गोरा करने की बात हो तो नींबू से अच्छा कुछ भी नहीं। तो अगर फ्रेंड्स, अगर आप रात में सोने से पहले aloevera gel में थोड़ा सा नींबू का रस मिला के लगाते हैं तो ये आपके चेहरे को निखारेगा और दाग धब्बे को भी दूर कर देगा। आज की ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसको लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you.